दिस नियोज इस पॉंसर्ट बाइ हीरा बैंकिट हॉल फुली एर कंडिशनर आट सेयद अली चबूतरा नियर शागास होटल ए-18 खबरनामा में आप सबी का इस्तखबाल है तलंगाना हाई कोट ने पीर को रियास्ति हुकूमत को हिदायत दी के कोवीड-19 के फैलाओ की रोक थाम के लिए नाइट कर्फियू या हफते की आखिर में लॉगड़ॉन नाफिस करने पर जोर दे हाई कोट ने कहा अगर हुकूमत अगले 48 घंटों में इस पर कारवाहीं नहीं करती है तो अदालत एहकमात मनजूर करेगी तलंगाना में कोवीड-19 केसों के असल तादाद इससे दुगनी हो सकती है जो डेली रियासती हकूमत की जानिब से मीडिया बुलेटर में दिखाई जाती है हकुमत की जानिब से मीडिया को ये ऐलान करने से पहले जिला सता के सेहत के अधिदारों के जरीए होने वाले केसों की तादाद में जबरदस कमी की जा रही है दन्यूज इंडिया एक्सप्रेस पेपर की जानिब से एक हकीकत जाचने के बाद 13 इजला में 17 अपरिल 2021 को कोवीड नाइटीन की असल कुल तेदाद 4868 थी लेकिन जारी करदा मीडिया बुलेटर में इनी तेरा अजला की आदाद और शुमार के मताबिक कोवीड नाइटीन केसों की मुझमई तादा 1627 बताई गई रियासती हुकूमत ने इन तादाद को हैरत अंग्रेज तोर पर 66% कम कर दिया है तलंगाना हाई कोट ने कोवीड नाइटीन सुर्थ हाल से मतालिक समात करते हुए दर्खवास के जवाब में रियासते हुकूमत को हीट करते हुए कहा हुकूमत की तरफ से दाएर हल्प नामे को खौईश मंद होने और मायूस हिकिन खरार दिया चीप जेस्टिस हेमा कोली ने हुकूमत के मुवाखिप पर शदीद नाराजगी का इसहार करते हुए जानना चाहा क्या तलंगाना में अवाम की जान से बढ़कर पप्स शराब की दुकाने थेटर्स खुले रहना थेहम है हाई कोट ने रियासती हुकूमत को हिदायत देते हुए कहा कोवीड नाइटीन के फैलाओ की रोक थाम के लिए जल्दी बड़ी अवाम इस्तेमाद पर खाबू पाने के लिए सरकुलर जारी करते हुए जरूरी एकदमाद आयत करे कोवीड मरीजों के रिस्तेदार हैदरबाद के मुसा पेट के हाईडो पार्मा आटलेट में जमा है जहां रेमेडिस वर फरोखत हो रहा है जरूरत बंद अफराद के पास कोवीड मरीज की हैच आर सीटी रिपोर्ट और आधार कार्ट की कौपी मौजूद होनी चाहिए इंजेक्शन में छे डो से जिसकी खिमत 35,000 रुपे है हिंदुस्तान में कोवीड 19 के वाकियात में तेजी से इजाफे के पेशे नजर कई रियासतों ने पहले ही लॉगडॉन और कर्फ्यू का ऐलान किया है अब राजिस्तान हुकूमत ने पीर से शुरू होने वाले 15 दिन के लॉगडॉन का ऐलान किया है जो 3 में तक जारी रहेगा डली वजीर आला अर्विन गरिजवाल ने पीर को एलान किया है कि डली आज की राज से अगले 26 अपरेल की सुबा तक लॉगडॉन में रखा गया है ये पाबंदियां आज राज 10 बजे से अगले पीर की सुबा 5 बजे तक वरकरार रहेगा इतवार के रोज तलंगाना में कोवीड 19 की केसेस में कमी आई क्यूंकि नसबता कम नमूने टेस्क किये गए तलंगाना में कोवीड 19 के 4009 ने पॉजिटिव केसेस और 14 मतासरिन की कोवीड से मौत हो गई मिनिस्टर आफ मेडिकल और फैमली वेलफे सेकेटरी साइम रवी ने बताया रियासती हकोमत की जानिव से ऐलान किया है कि तमाम रियासती खिद्मात अंजाम देने वाले मुलाजमीन और रिटार्ट मुलाजमीन और उनके मनासिर जो कोवीड 19 इलाज के लिए हॉस्पिटल में दाखिल है उन्हें एक लाक रुपे तक की तबी मुआबसे की एहल है और दीगर तमाम जमरों को हंगामी सूर्तों में इलाज मलाजे की इजाज़त देते हैं मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरोद किया है मेरा ये मानना है कि lockdown से करोना खतम नहीं होता lockdown से करोना की speed कम हो जाती है मेरा हमेशा ये मानना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्थ विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो lockdown लगाना जरूरी हो जाता है ताकि patients का number कम हो जाए ताकि health system को और दुरुस्त किया जा सके ये जो 6 दिन का lockdown हम लगा रहे हैं ये जो 6 दिन हम ले रहे हैं आप से इन 6 दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में beds की विवस्ता करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगतार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें उनसे oxygen की विवस्ता करेंगे दवाईयों की विवस्ता करेंगे इस lockdown के समय को हम इन सब चीज़ों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि lockdown का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उम्मीर है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे